नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशाल और आप सबका स्वागत है Stockbox के business standard plus financial express के एनालिसिस वीडियो में। आज आप सबको मैं हैप्पी दिवाली विश करना चाहूँगा अपने और पूरे Stockbox की टीम की तरफ से। हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं, सेफली दिवाली मनाएँ एंड प्रॉस्पर करें, अपने इन्वेस्टमेंट्स को भी अच्छे से आप ग्रो करें, हम ये मनाएँगे एंड अपने सेहत का भी ध्यान रखें। तो शुरुआत करूँगा मैं, आज बहुत ही कम आर्टिकल्स हैं आप लोगों के लिए। I am expecting कि लोग बिजी होंगे आज अपने घर पे, सो हम 2 से 3 ही आर्टिकल्स लेकर आए हैं एंड ज़्यादा न्यूज़पेपर में आपको आर्टिकल्स मिलेंगे भी नहीं काम के, सो बहुत कम ही काम के आर्टिकल्स मिलने वाले हैं। ज़्यादातर रिजल्ट्स डिस्कस कर रहे हैं और ये सारी चीज़ें हैं। तो कुछ कोर इकोनॉमिक्स से रिलेटेड या फिर कंपनी से रिलेटेड मैं एक दो न्यूज़ लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए। यहाँ पर हम सिंपल भाषा में सिंप्लीफाई करके कॉज एंड एनालिसिस करेंगे बिजनेस न्यूज का। सबसे पहला जो न्यूज है वो है core sector bounces back on refinery and cement gains. तो इस बार स्टॉक मार्केट का जो रिजल्ट दिखा रहा है ना, वही दिखा रहा है कि पिछले 3 महीनों में कोई बढ़िया ग्रोथ नहीं रही सीमेंट सेक्टर में और जो हमारे स्टील का सेक्टर है, इसके अलावा अगर आप देखेंगे ऑटोमोबाइल में भी थोड़ा स्लो डाउन देखने को मिला। लेकिन अब जो डेटा आया है वो थोड़ा सा बेटर आ रहा है इस महीने का। जो ग्रोथ इन आउटपुट है कि 8 की सेक्टर्स का, जिसे हम इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्रीज कहते हैं, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड जो कंपनीज हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब रोड्स, जितना भी आप कह सकते हैं हमारा ओवरऑल हमारे एसेट्स हैं हमारे इकोनॉमी में, चाहे वो रोड्स हों, चाहे हॉस्पिटल्स हों, चाहे वो ब्रिजेस हों, वो सब इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो यहाँ पे जो कोर सेक्टर बोला जाता है इन इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्रीज को कहा जाता है। 8 की इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्रीज हैं एंड इन्होंने रिकवर, ये रिकवर हुए हैं to 2% year on year in September from contraction. Contraction मतलब ये ग्रोथ इनका कम हो रहा था, नेगेटिव जा रहा था, ठीक है, और वहाँ से अब क्या हुआ है, पॉजिटिव हुआ है, रिवर्सल देखने को मिला है एंड ये पॉजिटिव हो गया है। तो इसलिए यहाँ पे लिखा है कि हमें रिकवरी देखने को मिली है एंड कॉन्ट्रैक्शन जो था पहले प्रीसीडिंग मंथ में, अब ये पॉजिटिव हो चुका है। तो 42 महीनों में पहली बार जो आउटपुट था कोर सेक्टर का वो माइनस वन पॉइंट सिक्स परसेंट था अगस्त के महीने में। तो ग्रोथ जो है अभी हमें अगर देखें तो सितंबर 2024 में वो स्लोअर है देन 9.5% जो हमने सेम रजिस्टर किया था लास्ट ईयर, लेकिन लास्ट ईयर के कंपैरिजन में कम होने के बावजूद इस साल की कंपैरिजन में पिछले महीने से हम काफी रिकवरी कर चुके हैं, नेगेटिव से पॉजिटिव आ चुके हैं। तो जो डेटा रिलीज किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के द्वारा एंड इंडस्ट्री के द्वारा वेंसडे को, यहाँ पे सिक्वेंशियल रिकवरी देखने को मिली, मतलब नीचे जाकर अब ऊपर आ रहा है एंड ग्रोथ, एंड यहाँ एक्सेलरेशन हुआ है कोल के आउटपुट में। रिफाइनरी प्रोडक्ट्स जो है यहाँ पे हमें बढ़िया ग्रोथ देखने को मिला है। सीमेंट में 7% की ग्रोथ देखने को मिल रही है और जो आउटपुट है फर्टिलाइजर्स का वो पॉजिटिव हुआ है एंड स्टील में भी हमें पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है, जो पहले डीएक्सेलरेट हो रहे थे, मतलब नीचे जा रहे थे ग्रोथ जिनके, अब ग्रोथ ऊपर जा रहा है।
तो अगर क्रूड ऑयल की मैं बात करूँ तो इसका आउटपुट गिरा है 3.9%, इलेक्ट्रिसिटी और नेचुरल गैस ये भी कॉन्ट्रैक्ट हुए हैं बाय 0.5% एंड 1.3%। तो जो एनर्जी यूसेज है यूजुअली अगर आप देखें इंडिया में सर्दियों में वो कम हो जाता है, एनर्जी का यूसेज ज्यादा गर्मियों के टाइम पे होता है। तो प्रोडक्शन है सीमेंट और रिफाइनरी प्रोडक्ट्स का, कोल का, फर्टिलाइजर का एंड स्टील का, यहाँ पॉजिटिव ग्रोथ रेट देखने को मिली है। तो ये ओवरऑल इकोनॉमी के लिए भी ना बहुत ही अच्छी चीजें इंडिकेट करता है कि हम आगे बढ़िया चीजें एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर इस वक्त बढ़िया ग्रोथ हो रही है तो। आप ऐसा मान के चलिए। तो अगर आप देखेंगे <clears throat> चीफ इकोनॉमिस्ट है आइक्रा रेटिंग्स में, उनका कहना है कि सबसे पहले तो जो रेनफॉल ईज हुआ और ईज रेनफॉल से रिलेटेड डिस्ट्रप्शंस हुए उससे माइनिंग और इलेक्ट्रिसिटी काफी अफेक्ट हो गया एंड कोर सेक्टर की रिकवरी भी इससे यहाँ पे अफेक्ट हुई है। तो इन्होंने कहा कि काफी डिस एग्रीगेटेड ट्रेंड्स देखने को मिल रहे हैं एंड जो ओवरऑल ट्रेंड्स है वो रॉबस्ट है, मतलब पॉजिटिव है, मजबूत है। एंड जो 5 ऑफ 8 सेक्टर्स हैं, हमने अभी बोला था ना हमारे कोर 8 सेक्टर्स हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के जो होते हैं, उसमें से 5 सेक्टर्स में काफी बड़े इंप्रूवमेंट्स देखने को मिल रही है अभी। तो ये हमारे लिए पॉजिटिव न्यूज है एंड इससे हम एक्सपेक्टेशन सेट कर सकते हैं कि आगे हम और बढ़िया करने वाले हैं, कोई चिंता की बात नहीं है बहुत ज्यादा। सीमेंट में भी बढ़िया ग्रोथ आई है क्योंकि सीमेंट सेक्टर के ना रिजल्ट्स भी अच्छे नहीं आए थे इस बार। तो यूजुअली आप देखेंगे मानसून में सीमेंट के सेक्टर का कंस्ट्रक्शन का काम बहुत कम हो जाता है, तो ये नेचुरल भी है। तो इस अब जो है ये पिकअप होना शुरू होगा मानसून के बाद से, जब लोग कंस्ट्रक्शन करना भी शुरू कर देते हैं। तो जो 8 कोर इंडस्ट्रीज हैं ये करीब 40.27% कंप्राइज करती हैं। इनका जो, अ, कह सकते हैं वेट है ये है 40.28% टोटल इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का। तो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, कोई बोले ना कि यार इंडिया में इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्रियल जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है वो कम हो रहा है या बढ़ रहा है, आप कैसे डिबेट करोगे? आप बोलोगे चलो डेटा निकालते हैं। Index of industrial production data अगर आप निकालोगे तो उसमें देखोगे क्या ये बढ़ रहा है या घट रहा है। तो इससे पता लगता है कि इकोनॉमी में क्या चल रहा है इस वक्त पे। स्पेसिफिकली कोर सेक्टर्स देखेंगे और कोर सेक्टर का जो वेटेज है वो है 40% के करीब। तो काफी बढ़िया हमें ग्रोथ एक्सपेक्टेड है एंड आगे हम एक्सपेक्ट करेंगे कि कंपनी के जो रिजल्ट्स आएँगे स्पेसिफिकली देखिए सीमेंट सबसे पहले तो, स्टील तो ठीक है, देखिए स्टील में प्रॉब्लम अलग है, मार्जिन के प्रॉब्लम है, एंड रिफाइनरी, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स इसके भी हमें लग रहा है कुछ बेटर रिजल्ट्स एक्सपेक्ट यहाँ कर सकते हैं हम, और कोल को लेके भी हम आगे बेटर रिजल्ट्स एक्सपेक्ट करेंगे क्योंकि अभी जो डिमांड पिकअप हुआ है हमें लगता है ये इसी तरीके से बढ़िया यहाँ से रिवर्स करेगा। अब आता हूं मैं अगले आर्टिकल पे, ये बात कर रहा है swiggy की। अब जैसे swiggy का हम क्या कह रहे हैं, ipo आ रहा है, क्या हमें ipo में पैसा लगाना चाहिए, क्या हमारे ipo में पैसे डबल हो जाएंगे, हम ये सोच रहे हैं। लेकिन आप पैसा डबल करने के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन swiggy में जिन्होंने पहले इन्वेस्ट किया था वो अपना कैप, अ, कैपिटल का 40-50 गुना कर चुके हैं। यस, तो देखिए swiggy हम हमेशा देख रहे हैं कि कितने सालों से फंड फंड रेजिंग कर रहा है, अलग-अलग राउंड हो रहे हैं। जो फूड डिलीवरी एग्रीगेटर है swiggy, इसके जो अर्ली इन्वेस्टर्स थे उनको करीब 35 गुना रिटर्न मिल रहा है जब कंपनी लिस्ट करेगी अपने आप को इंडियन स्टॉक एक्सचेंज पे। जो ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस है डीआरएचपी, इसमें जो अर्ली बैकर्स ऑफ कंपनीज थे उसमें करीब उन्हें 3 से 35 गुना इनके इन्वेस्टमेंट होते हुए हमें नजर आ रहे हैं। अर्ली इन्वेस्टर्स, कल ही मैंने आपको बताया था सबसे पहले एक वर्ड जिसे हम बोलते हैं D R H P, draft red herring prospectus. तो इसी में सारी कंपनी की डिटेल्स होती हैं और कंपनीज को ये सभी को देना होता है। जैसे आपकी कोई कंपनी है, let's say आपकी कोई दुकान है, फॉर एग्जाम्पल राशन की दुकान है, आप उसको भी लिस्ट कर सकते हैं स्टॉक एक्सचेंज पे। आप आ, अपना रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस बनाएंगे, आप सभी को देंगे, सभी वो अप्रूव करेगी वो प्रोस्पेक्टस, फिर हम लोग पढ़ेंगे, एनालाइज करेंगे, फिर आपकी कंपनी में हम लोग पैसा लगाएंगे अगर हमें पसंद आई तो। तो जो अर्ली इन्वेस्टर्स हैं, जो जिन्होंने let's say बहुत पहले आपके दुकान में निवेश किया होगा, जो आपके पार्टनर्स होंगे दस साल पहले या इन्वेस्टर्स होंगे, उन्हें काफी बढ़िया रिटर्न मिलेगा क्योंकि वो काफी पहले से आपके साथ है, उन्होंने रिस्क भी बहुत ज्यादा लिया। तो swiggy को जब कोई नहीं जानता था, जब शायद उसके दस कस्टमर होंगे, तब इन लोगों ने इन्वेस्ट किया था swiggy में, तो ऑफकोर्स उन्होंने रिस्क बहुत बड़ा लिया और उनको रिवॉर्ड भी पैंतीस से चालीस गुना जरूर मिलने चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि ये अनफेयर है कि इनको इतना ज्यादा रिवॉर्ड मिल रहा है। तो कुछ जो है अभी आ, कुछ टाइम अभी लेंगे, चिप ऑफ the table यहाँ लिखा हुआ है, इसका मतलब देखिए कई लोग तो ऐसा भी करेंगे कि अभी एग्जिट करना चाहेंगे, ऑफर फॉर सेल निकाल देंगे अपना। कुछ जस्ट कुछ जेस्टेशन पीरियड टाइप होता है, let's say six months का एंकर इन्वेस्टर्स के लिए शायद तीन महीने का होता है, एक महीने का भी अलग-अलग टाइम पीरियड होता है, तो वो बेच सकते हैं अपने शेयर्स को, ऑफलोड कर सकते हैं मार्केट में, तो वो उस वक्त करेंगे। एक्सेल इंडिया जो एक अर्ली बैकर था इस कंपनी का, वो करीब करीब चार सौ करोड़ के शेयर्स देखिए बेच रहा है और इसको करीब पैंतीस गुना गेन होगा। यस, जो पैसा लगाया था एक रुपया वो पैंतीस गुना हो चुका है, पैंतीस रुपए हो चुका है। नॉर्थ वेस्ट वेंचर जिसने इन्वेस्ट किया था swiggy के सीरीज बी राउंड में, वो करेगा छब्बीस टाइम्स तक का गेन। पंद्रह हजार, दो हजार पंद्रह से दो हजार चौदह, मतलब नौ साल में छब्बीस गुना हो जाना is a very good return. And Prosus जो कंपनी का सबसे बड़ा शेयर होल्डर है, उसने भी अपने शेयर्स रिड्यूस करने को कहा है और वो बेचेगा as Swiggy has increase the primary issue offer. तो आप एक्विजिशन, एक्विजिशन का वो देख सकते हैं कि एक्सेल इंडिया को करीब पैंतीस गुना का फायदा होगा, एलिवेशन को चौंतीस गुना का, सबसे कम अल्फा वे वेंचर्स को हो रहा है जो करीब दो गुना का इससे फायदा हो रहा है। अब बात करते हैं gold की। Gold में इन्वेस्टमेंट डिमांड Q3 में, जो क्वार्टर थ्री है अभी, इसमें हाईएस्ट चल रहा है पिछले बारह साल का अगर आप रिकॉर्ड चेक करें तो। अभी बजट में अगर आप देखेंगे तो हमने इंपोर्ट ड्यूटी gold की घटा दी थी, मतलब बाहर से अगर आप gold को इंपोर्ट करते थे तो पहले पंद्रह परसेंट टैक्स लगता था, अब सिर्फ छह परसेंट लगता है। तो इससे क्या हुआ, काफी बाइंग हुई gold ज्वेलरी की एंड इन्वेस्टमेंट हुआ इस क्वार्टर में according to gold demand trends Q through Q three two thousand twenty four report. तो ये रिपोर्ट आई है वर्ल्ड gold काउंसिल से। तो यहाँ पे हमें करीब अट्ठारह परसेंट ईयर ऑन ईयर पिछले साल के कंपैरिजन में इस साल का अगर आप डेटा देखें तो अट्ठारह परसेंट का डिमांड इंक्रीज मिला है, ग्रोथ मिला है। तो सबसे पहले तो gold की जो इंपोर्ट ड्यूटी घटी जुलाई में, इसकी वजह से काफी बढ़िया ज्वेलरी डिमांड हुआ, ठीक है, क्योंकि जब gold के दाम घटते हैं तो ऑफकोर्स हमारे gold का डिमांड भी काफी बढ़ता हुआ नजर आता है, लोग लेते भी हैं और शादी का सीजन भी आने वाला है तो उससे पहले लोग तैयारी भी करने लगते हैं। जो इन्वेस्टमेंट डिमांड है अगर gold में अगर आप देखेंगे तो इकतालीस परसेंट की इंक्रीज आई है टू सेवेंटी सिक्स पॉइंट सेवन टन, जो पहले था साढ़े चौवन टन।
तो काफी बढ़िया बार एंड कॉइन, तो गोल्ड बार्स खरीदते हैं लोग जो हमारे पास इस शेप के बार आते हैं एंड कॉइन्स भी आते हैं, तो इसका भी डिमांड काफी मतलब रिकॉर्ड हाई है। 2012 से अगर आप कंपेयर करें तो आज सबसे हाई है पिछले 12 साल में। और यहाँ पे कुछ जो है वो तो इसलिए भी आया क्योंकि इंपोर्ट ड्यूटी घट गया, बाकी वेडिंग सीजन हमने बताया वेडिंग सीजन में भी डिमांड बढ़िया रहता है। एंड लोग बात बाय कर रहे थे गोल्ड बार को ताकि वो प्राइसेस को भी लॉक इन कर लें, क्योंकि लोगों को ये लगा था कि देखिए अभी गोल्ड ले लेते हैं जिस दाम पे मिल रहा है क्योंकि बहुत सस्ता मिल रहा है, बाद में हमें पता है कि बढ़ेगा ही बढ़ेगा रेट। डब्ल्यूजीसी ने ये भी कहा कि जो स्मगल्ड गोल्ड है ना इंडिया में जो आता था वो अब खत्म हो चुका है। गोल्ड की स्मगलिंग भी बहुत होती थी पहले, क्यों? क्योंकि ड्यूटी कट हो चुका है। तो ड्यूटी कट होने की वजह से क्या है, यहाँ पे डिस्काउंट्स भी अब जो है नैरो हो गए हैं इस क्वार्टर में एंड काफी बेनिफिट हुआ है। जो ये ब्लैक गोल्ड जिसे हम बोलते थे कि जो बाहर से ये स्मगल करके लाया जा रहा था उसकी क्वांटिटी काफी कम हो गई है पहले से। तो अगर 2023 का डेटा देखें तो 150 टन गोल्ड जो था ये इंडिया में आया था अनऑफिशियल और इलीगल चैनल से 150 टन। तो यहाँ पे इसमें काफी हमें आप कहेंगे घटत देखने को मिल सकती है, घटोतरी यहाँ जरूर होगी। अनदर कॉन्सिक्वेंस जो है ड्यूटी कट का वो ये था कि जो गोल्ड लोन था कंपनीज दे रही थी, जो ऑक्शन किया गया जहाँ पे रुपी डिनोमिनेटेड फॉल हुआ जब, तो इस यहाँ पे जो था लॉसेज इनके लिमिट हुए, ठीक है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है। अच्छा एक और रीजन है, देखिए इस साल गोल्ड का प्राइस और भी ज्यादा बढ़ सकता था, मैं आपको बता दूं, लेकिन रुपया इस बार फिर भी काफी कम डेप्रिशिएट हुआ है compare compare to other Asian currencies या दूसरी करेंसीज से। अगर रुपया और डेप्रिशिएट हो जाता डॉलर के अगेंस्ट तो आपके गोल्ड यहाँ पे आपको और महंगे होते हुए नजर आते हैं। तो जो डिमांड है वो क्यू फोर में भी बढ़िया रहने वाला है, इनका ये कहना है। थोड़े बहुत जो भी करेक्टिव डिप्स आएंगे, मतलब गोल्ड के प्राइस में अगर कमी आती है तो ये बाय करने की अपॉर्चुनिटी है, इनका ये कहना है। तो ये कह रहे हैं कि जो फुल ईयर Gold Demand है वो करीब 700 से 750 टन के आसपास रहने वाला है। तो प्राइस करेक्शन ये आ सकता है, गोल्ड के दाम कुछ दिनों के लिए गिर सकते हैं, लेकिन इवेंचुअली लॉन्ग टर्म में इनका कहना है कि गोल्ड के दाम ऊपर जाने चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप सबको फिर से एक बार हैप्पी दिवाली Stockbox की टीम की तरफ से।